कुक्वित पारुल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, लेटेस्ट रसीपी की वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंट्स, मैं हूँ पारुल, कुक्वित पारुल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, बहुती कामकी और उपयोगी टिप्स और ट्रिक्स वो भी कॉक्रोच को ले करके सभी लोग कॉक्रोच से बहुत परिशान रहते हैं कि कॉक्रोच एक बार अगर पनप जाएं तो उसके बाद वो मल्टिपलाए होने लगते हैं और वो फिर रुकने का नामी नहीं लेते और ये सच्चाई हमें तब पता चलती है अगर रात में आपने लाइट आफ कर दी किचिन की और जब आप लाइट ओन करते हैं थोड़ी देर बाद तो आप सच्चाई को खुदी देखेंगे कि क्या हालत हो रही है सारे में कॉक्रोच आपको नज़र आएंगे अक्सर इसी तरीके की कंडिशन ज़्यादा तर सुनने में आती है और लोग मुझसे पूछते भी हैं कि ये कंडिशन है तो इसको कैसे ठीक करें वैसे तो कॉक्रोच से चुटकारा पानी के लिए बजार में बहुत सारे कैमिकल मौझूद है लेकिन सभी कैमिकल कॉक्रोच को बगाए ना बगाए लेकिन हमारी सेहत के लिए बहुत ही नुक्सान दाइक साबित होते हैं श्पेशली तब जब घर में छोटे बच्चे हो और कॉक्रोच घर में है तो ये बिलकुल पक्की बात है कि घर का कोई ना कोई सदस बीमार पड़ सकता है कॉक्रोच बहुत ज़्यादा गंदगी फैलाते हैं और हमारे खाने पीने की चीजों में अकसर घुज जाते हैं हमें पता ही नहीं चलता तो उससे मार होने के चांसे हमारे जादा हो जाते हैं वैसे तो कॉक्रोच से चुटकारा पाना इतनी आसान बात नहीं है लेकिन कुछ घरेलू उपाये अपना करके हम इनसे चुटकारा पा सकते हैं आपके घर में बनने वले खाने पीने के सामान के अलावा डस्ट में में फेके गए कचरे तक कॉक्रोच पनब जाते हैं लेकिन कई ऐसे घरेलू नुसके हैं जो कॉक्रोच की समस्या को चुटकी बजाते ही सुल जा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहली टिप वो है बोरिक पाउडर दो बड़े चमच बोरिक पाउडर को सुखे आटे में मिला कर गूथ ले आप चाहें तो थोड़ा दही भी डाल सकते हैं गूथने के लिए वरना आप पानी से गूथ कर इसकी छोटी छोटी गोलिया बना ले इसके बाद इस आटे की गोलिया बनाकर कॉक्रोचों वाली जगाँ पर जहां भी आप कॉक्रोश जादा देखते हैं, वहां पर रखते हैं, बहुत ही जल्दी कॉक्रोश भाग जाएंगे और इसे खाकर मरने लगेंगे, तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है, आप एक बार इसे जरूर ट्राइ कीजेगा, कि आप उन गोलियों को जगा जगा प के पास टाइम नहीं है, तो आप ये भी कर सकते हैं, कि बोरिक पाउडर को, जहां पर भी बहुत जादा कॉक्रोश हो रहे हैं, वहां आप चड़कते हैं, सिर्फ चड़कते हैं, और उसे भी जब वो उसके कॉंटेक्ट में आएंगे कॉक्रोश तो वो मरने लगेंगे, क्य बजार में चुहे कर जो ट्रैप आता है, एक स्टिकी टेप टाइप का होता है, उस टेप को आप रात को किचिन में जहां जहां भी कॉक्रोश बहुत ज़्यादा पनप रहे हैं, वहां पर उस ट्रैप को जगे जगे रखते हैं, और खाने का कुछ भी सामान, चीनी या कोई जिससे की कॉक्रोच अट्रैक्ट होते हैं, वह उस ट्रैप के बीच पर रखते हैं, उससे क्या होगा, कि खाने की खुश्बू से कॉक्रोच उस ट्रैप की तरफ आएंगे और सब चिपक जाएंगे, तो इस तरीके से जब आप मॉर्निंग में देखेंगी, तो पूरा ट्र कॉक्रोच रोच जो ट्रैप साथे हैं, उसको लगा दिया था, तो तुम्हे आपको दिखाती हूँ क्योंकि कितनी भी क्लेणिंग कर लो, कोक्रोच इतनी आशानी से जाती रही है, यदि इस ट्रैप से आपकी क्लीं करने के बाद भी अगर कुछ रह जाते हैं, तो वह इस यह देखिए मैंने लगाया था मिसको खोलती हूँ और आप देख सकते हैं कि इस तरीके से कॉक्रोच वले जो ट्रैप्स होते हैं बहुत कामाते हैं साथ की साथ आप जो मैं बता रही हूं तरीके वो अपनाई है और साथ की साथ आप घर में राख के वक्त इन ट्रैप्स को रख दीजे जो भी थोड़े बहुत होंगे वो इन पर्च पकर करके निकल जाएंगे तेज पत्ता इस्तमाल करें तेज पत्ता एक मसाला है और लगबख सभी हम लोगों के रसोयों में मिल जाता है हम खाने में बहुत यूज करते हैं बहुत ही अच्छा खाना भी बनता है खुश्बू आती है लेकिन यही तेज पत्ता कौकरोचों को यूँ भगा सकता है अगर आप इन तेश पत्तों को हाथ से मसल कर चूरा बना कर अपने घर के कोनों में डाल दें, तो इसकी जो एक स्मैल होती है, जो गंध होती है, आपके घर में छिपे सभी कौकरोच भाग जाएंगे, क्योंकि कौकरोच इसकी तेज स्मैल को बिल्कुल लाइक नहीं करते, तो या त जो कबर्ट होती है, उनमें जगे जगे तेश पत्ते आप डाल दें, एक तो उससे डाल बगरा में कीड़ी भी नहीं होते हैं, चीटियां थोड़ी कमाएंगी और कौकरोच भी बिल्कुल गायब हो जाएंगे, लेकिन ये चीज आपको रिपीटेडली यानि लगातार करते हो जाएं, दूसरी टिप, बेकिंग पाउडर और चीन, बेकिंग पाउडर यानि की खाना सोड़ा, खाना सोड़ा यानि की बेकिंग सोड़ा या आप इसे इटिंग सोड़ा भी बोलते हैं, या मीठा सोड़ा भी, सभी के घर में रहता है, और खाने की चीज़ा हम बनाते ह उसमें काम आता है या तो आप बेकिंग भी करते हैं या पकोडे समोसे इन चीजों में डालते हैं और मैंने काफी सारे होम मेट क्लीनर्स भी बेकिंग सोडा से बनाए हैं बेकिंग सोडा बहुत ही काम की चीज है और आपको बस क्या करना है कि आप बेकिंग सोडा को एक कप मे बिलकुल मरने लगेंगे और क्यूंकि इसमें मुझूद जो चीनी है वो कौकरोज की बहुती पसंदीदा चीज होती है तो वो कौकरोज को अट्रेक्ट करती है लेकिन जब आप इसमें बेकिंग सोडा मला देते हैं तो वो एक जहर का काम करता है और इसको खाते ही कौकरोज म लाइक नहीं करते हैं और इस्प्रे मशीन में आप कैरोसीन का तेल लेकर के कौकरोज वाली जगा पर जगा जगा चड़कते हैं हो सके तो घर से बाहर जाने के कुछ तेर पहले चड़क लें क्यूंकि कभी-कभी लोग इसकी स्मेल लाइक नहीं करते तो आप यह करें कि निकलने लगते हैं नेक्स टिप नेक्स बहुत ही ज़रूरी बात कौकरोज जो मल्टिप्लाइ होते हैं वो मेंली सीलन या थंड़क वाली जगह पर होते हैं जैसे नाली के पास का एरिया वहां पर आप देखेंगे कि कौकरोज बहुत तीजी से बढ़ रहे हैं तीसरी और जितने भी पतनाले वगेरा आपके हैं उन सभी पर सबसे पहले चीज आप जाली लगाएं जो जाली वाला इस ट्रेनर होता है उसको आप लगाएं जाली को वो उसको रोकेगा यानि रात में जो कौकरोज पाइप से निकल कर उपर आते हैं किचिन में फैलते हैं तो उस चीज को जाली बहुत हद तक रोक देती है बहुत ही जरूरी चीज में आपको नेक्स टिप और बता रही हूं वो है अमोनिया एक आप कह सकते हैं कि टॉप क्लास हाउस होड रोचेज होम रेमेडी है यानि अमोनिया आपको किसी भी कैमिस शॉप पर मिल जाएगा और वो आ आपके आने वाले जो कॉक्रोचेज होते हैं ड्रेन में से सिंक में से उनको रोकता है आपको क्या करना है आप एक कप अमोनिया ले और एक बाल्टी पानी में मिला ले अब आप उसको सिंक या टॉइलेट वाली जगाओं पर डाल दें उसकी जो स्ट्रॉंग स्मेल होती है वो उसकी वज़े से कॉक्रोच पाइप या टॉइलेट में से नहीं आपाते हैं वो भी एक अच्छा तरीका है कॉक्रोच को रोकने का क्योंकि अमोनिया की बहुत तेज एक स्ट्रॉंग स्मेल के कारण जो कॉक्रोचेज उस पाइप में होते हैं या टॉइलेट में होते है वो ऊपर निकल कर तरहीं आते हैं, वहीं की वहीं खतम होने लगते हैं, तो जब भी आप रात को किछिन की क्लीनिंग करने के बाद आप यहीं करें, कि आप पाइप में अमोनिया शॉलूशन जो आपने पानी और अमोनिया से बनाया है, यानि एक कप अमोनिया, एक बाल्टी पानी में उसको आप डाल दें, सिंक में और ट्वालेट में तो इस तरीके से पाइप क्लीन भी हो जाएगा और कॉक्रोच भी नहीं आएंगे. नेक्स टिप, अगर आप एक साथ बहुत सारे कॉक्रोच देख रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि मेंने कैसे मारे हैं या कैसे भगाएं तो उसके लिए बहुत काम की चीज़ है साबुन का घोल, पानी में डिटरजन घोल कर साबुन का घोल बना लें और किसी भी प्रकार का आप साबुन आप ले सकते हैं इस घोल को में आप एक फ्रै बटल में भर लें और जहां भी आप कॉ्क्रोच देखे उस पर आप पस्प्रई करना शुरू कर दें आप देखेंगे कि कॉक्रोच तुरंती मरने लग रहे हैं जब आप साबुन का घोल डालते हैं तो वह पोरस आप देखेंगी वो जल्दी जल्दी बहार निकलने लगेंगे कोक्रोज और फिर आप और स्प्रे करें उनके उपर तो वो मरने लगते हैं नेक्स टिप लिस्ट्रीड मैं उसी माउथ वोश की बात कर रहे हूँ जो बजार में मिलता है और हम लोग भी यूज करते हैं ये गरारे करने के अलावा कोक्रोज को बगाने काम भी बाखू भी करता है पानी और लिस्ट्रीड आप बराबर मात्रा में मिला लें और इसमें द लेंगे तो बस आपको क्या करना है आप लिस्ट्रेड को पानी में मिलाएं और थोड़ा सा आप डिस जेल डाले और इस बिक्स को इस पर बटल में भरके छिड़कें कौक्रोज को भगाने में कौफी भी काफी इसरदार होती है जहां कौक्रोज हैं वहां पर आप कौफी के कुछ दाने रखते हैं कौफी के दानों को खाकर कौक्रोज मर जाएंगे और बात में आप इस जगे की सफाई कर दें तो इस तरीके से भी आप कौक्रोज उसको मार सकती है और हटा सकती है एक और नेक्स टिप लाल मिर्च लैसुन और प्याज का घुल एक चमच लाल लिक्विट साबुन घोल दें लिक्विट साबुन यानि कोई भी आप डिस जेल भी डाल सकती है या कोई भी लिक्विट सोप उसको खोल दें अब इस मिश्रन को जहां आप लगाएंगे वहां कौक्रोज बिलकुल नहीं आएंगे इसकी इसमेल से वह भाग जाएंगे तो ये भी एक अच्छा तरीका है कोई को खाने का और उससे निजाथपाने का लॉंग खाने को तो अच्छा बनाती ही है, बहुत खुश्पुदार होती है तेज खुश्पु वली लॉंग भी कौकरोच को भगाने का अच्छा उपाय है घर में जहां जहां कौकरोच हैं, उसके आसपास की जगहों पर लॉंग की कुछ कलियों को रख दें ऐसा करने से जल्दी कॉक्रोच भाग जाएंगे और समय समय पर इन्हें बदलते भी रहें तो जहां भी आप कॉक्रोच देखती हैं वार्डॉप्स में, कबर्ट्स में या कहीं और स्टोर रूम में आप सभी जगाओं पर थोड़ी थोड़ी लॉंग रगते हैं लॉंग की तेज खुश्बू से कॉक्रोच भागने लगते हैं उस जगापर रहना नहीं चाते तो ये तो थे कुछ खास टिप्स कॉक्रोच से निजात पाने के लिए क्योंकि कॉक्रोच का घर से निकलना बहुत ज़रूरी है वो बिमारी का घर होते हैं दूसरी चीज कुछ बातों को आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए एक तो घर की साफ सफाई घर ज़्यादतर आप साफ रखें इस्पेशली किचिन दूसरा जितने भी जहापर छेद हो रहे हैं या फिशर्स हैं जहापर लीकेज हैं उन सभी चीजों को आप समलवाएं और ठीक रखें या कहीं दरारे पड़ी हुई हैं उनको आप भरवा दें क्योंकि ज़्यादा तर इन ही जगाओं पर कौकरूश चुकते हैं और पनपते हैं खाना खाने के बाद जितना जल्दी हो सके बरतनों की सफाई करवा दें क्योंकि वो उनको खाना जो भी बरतन में लगा होता है वो कौकरूश को अट्रेक्ट करता है dustbin में भी बहुत दिनों तक सबजी के या फलो के इन चीजों के छिलके ना डाले रखें उनने जल से जल dustbin से clean करवा दें कुछ जमीन पर गिर गया है तो उसको भी तुरंट साफ कराएं तो ये कुछ तरीके हैं जिन से हम बच सकते हैं कौकरोज के पनप्रे से रसोई और बातरूम को जहां तक हो सके नमी से मुक्त रखें उसकी cleaning कराते रहें और ध्यान रहें कि उसमें सीलन ना आए किचिन और बातरूम अपने clean रखें क्यूंकि ज़्यादतर कौकरोज नमी से ही पनप्ते हैं किचिन के platform और फर्ष की सफाई अच्छे से करवाएं खाने की सभी चीज़ें एक airtight ढकन बंद वाले डिबो में ही रखनी चाहिए जिससे कि अगर कौकरोज फैल भी रहे हैं तो खाने में ना पड़ें आप naphthalene की गोलियां जो market में मिलती हैं वो भी आप wardrobe और cabinets में रख सकते हैं क्यूंकि कौकरोज इसकी smell को like नहीं करते और वो उससे दूर रहते हैं बात्रोम और kitchen की जितनी भी नाली है या जो sink का area है वहां हमेशा छोटे छेद वाली जाली जरूर लगवाएं जिससे की kitchen में या बात्रोम में कौकरोज उन में से ना आएं तो मुझे उमीद है आपके साथ जो मैंने कौकरोज से चुटकारा पाने के tips और tricks शेयर किये हैं आपको पसंद आये होंगे आप एक बार इसको जरूर ट्राइ करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलिए थैंक ये फॉर वाचिंग कुक वित पारूल